NAMASKAR, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ उत्तर भारत की स्पेशल रेसिपी और वो है मसालेदार खिचड़ी और साथ में रोस्टेड पापड़। और मैं आपको बताना सिखाऊंगी ग्रीन चटनी की रेसिपी भी, जो कि एक ही बर्तन में, तो ना बनाने में झंझट और ना ही खाने में। तो I am sure आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं आज की नई रेसिपी। और आप मेरी वीडियो को इन तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैंने इसके सारे इंग्रेडिएंट्स को वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो यहाँ पर हमने एक कप चावल लिया है और वो चावल नॉर्मल चावल है जो कि हर घर में अवेलेबल होता है। और साथ में ही हम मैंने यहाँ पर चना दाल और मसूर का दाल लिया है जो कि बराबर क्वांटिटी में। और आप यहाँ पर अगर एक कप चावल लीजिएगा तो उसमें आधा कप Masur aaor chana dal ऐड करिएगा। ये बराबर नाप है खिचड़ी के लिए। फिर हम यहाँ पर वेजिटेबल लेंगे तो उसमें हम गोभी लेंगे एक कप और साथ में ही हम लेंगे यहाँ पर चार बड़े साइज़ में आलू। इसे हम पानी में ही डिप करके रखेंगे। और फिर हम यहाँ पर लेंगे एक टब में कुछ धनिया के पत्ते और इसी के साथ हम यहाँ पर लेंगे एक कटोरी मटर और दो मिर्च। ये सारे इंग्रेडिएंट्स को आप अपने टेस्ट के हिसाब से रख सकते हैं। और फिर हम यहाँ पर एक कुकर लेंगे और हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे और साथ में ही हम तेज़पत्ता और दो मिर्च ऐड करेंगे और इसे एक दो मिनट कुक करेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे आलू और साथ में ही हम ऐड कर देंगे गोभी को भी और इसे भी हम एक दो मिनट के लिए ही कुक करेंगे, ज़्यादा कुक मत करिएगा। देखिए हम इसे सिर्फ कुकर में ही सारे इंग्रेडिएंट्स को ऐड करेंगे और खिचड़ी हम कुकर में ही कुक करेंगे। तो फिर हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन और इसे हम कच्चापन दूर करने तक ही कुक करेंगे। और फिर अब मसाले की बारी आई तो हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर और साथ में ही हम ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर। ये सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम वीडियो के लास्ट में नोट है, आप वहां से चेक कर लीजिएगा। और इसे हम एक दो मिनट कुक करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे चावल को। और चावल को मैंने सोक नहीं किया है, सिर्फ जब मैंने खाना बनाना स्टार्ट किया था उसी टाइम हम इसे धो के रख दिए थे। और इसे भी हम हल्के हाथों से एक दो मिनट तक चलाएंगे। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे पानी को। अगर आप यहाँ पर एक कप चावल लिए हैं तो उसका पाँच गुना पानी ऐड करिएगा।
हम इसे एक बार और चला लेंगे और फिर हम इसमें और सारे इंग्रेडिएंट्स को ऐड करते हैं। तो हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर, धनिया पत्ता, मटर और हम यहाँ पर एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स भी ऐड करेंगे। तो उसको देखने के लिए आप मेरे वीडियो के साथ बने रहिए। फिर हम ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से सॉल्ट। अरे बाबा ये नहीं है, ये है, वो है घी। तो हम यहाँ पर एक चम्मच घी यूज करेंगे, इससे हमारी खिचड़ी में बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। और फिर हम इसे कुकर का लीड लगाकर इसे हम तीन सीटी आने तक उबाल करेंगे। कुकर में सीटी लग चुकी है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। और जब तक ये ठंडा होता है तब तक हम पापड़ भी तैयार कर लेते हैं। तो हम यहाँ पर एक तवा लेंगे और तवा को हल्का गर्म करेंगे और फिर हम इसमें सरसों ऑयल का कुछ छींटे ड्रॉप ऐड करेंगे और उस पर पापड़ को धीरे धीरे धीमी आंच पर सेकेंगे अलट पलट कर। जब ये दोनों तरफ से सिक जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से पानी के बूंदे, इससे ये हल्का सा नरम हो जाएगा। तो हम इस पे थोड़े से पानी के बूंदे ऐड कर देते हैं और इसे थोड़ी देरी और सेक लेंगे। अब पापड़ दोनों तरफ से सेक चुका है। अब हम इसे धीरे धीरे उठाकर इसे राउंड शेप देंगे। फिर हम इसे राउंड शेप देने के बाद थोड़ा सा तवे पे रख लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से सिकुड़ जाए। तो लीजिए तैयार है राउंड शेप रोल पापड़। तो यहाँ पर हमारे कुकर भी ठंडे हो चुके हैं। अब हम लीड को हटाकर देखते हैं कि हमारा खिचड़ी कैसा है। तो देखिए खिचड़ी कितनी परफेक्ट है, है ना, बहुत ही देखने में भी सुंदर, क्योंकि GharKazaikaWithKhushbu में जो दिखता है वही पकता है। तो अब हम इसे छौंक लगाएंगे। तो छौंक लगाने के लिए हम एक बर्तन में ऑयल ऐड करेंगे और साथ में ही जीरा, साबुत लाल मिर्च और इसे खुशबू आने तक कुक करेंगे और फिर हम इसे ऐड कर देंगे कुकर में और लीड को ढक देंगे ताकि ये सारे खुशबू एब्जॉर्ब कर ले खिचड़ी। अब ये तैयार है तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। तो हम सर्व करने के लिए इसे एक बाउल में निकाल लेंगे।
और इसे गार्निशिंग करने के लिए हम इस पे धनिया का पत्ता रख देंगे। इससे बहुत ही खूबसूरत लगेगा। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, पीला और हरा। और साथ में ही हम यहाँ पर रोस्टेड पापड़ और उसी के साथ ग्रीन चटनी। आप बोल रहे होंगे कि आपने तो ग्रीन चटनी की रेसिपी बताई ही नहीं, तो आपको इस वीडियो को देखने के लिए आई बटन पे क्लिक करना होगा। फिर साथ में ही हम ऊपर से घी को ऐड कर देंगे। तो लीजिए तैयार है गर्मा गर्म खिचड़ी और उसके साथ ग्रीन चटनी और विथ रोस्टेड पापड़। तो चलिए इसे टेस्ट कर कर बताते हैं कि ये कैसा बना है। तो इसे टेस्ट करने के लिए हम एक बाउल में इसे थोड़ा सा ट्रांसफ़र कर लेते हैं और ऊपर से हम ग्रीन चटनी ऐड करेंगे और पापड़ को निचोड़ कर डालेंगे और साथ में थोड़ा सा घी, और इसे मिक्स करेंगे और फिर हम खाएंगे। सच में ये बहुत टेस्टी है। वैसे तो मुझे खिचड़ी पसंद नहीं है, बट ये बहुत ही अच्छा बना है। मेरा मन कर रहा है कि मैं सारे खा लूँ। तो आप इस मेथड से सिर्फ एक बार, हाँ जी सिर्फ एक बार आप अपने घर पर इसे ट्राई ज़रूर करिएगा और हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बताइएगा कि कैसा बना है। तो वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है और अगर आप बिहारी, इंडियन और कम बजट बनने वाली क्यूजीन में दिलचस्प रखते हैं तो हमारे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर करें। मैं इसी तरह का वीडियो हमेशा लाते रहती हूँ अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and NAMASKAR.